हेलो एब्रीवन नमस्ते सच्छे काल आप सबी को नवरात्री की बहुत बहुत शुब कामना है कैसे आप सब उमीद करती हूं बहुत अच्छे होंगे आज नवरात्री का पहला दिन है और कैनडा में हमने इसको कैसे सेलिब्रेट किया यह मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगी और बहुत सारे लोग वीडियोस देखते हैं बर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है आप सबसे निवेदन है अगर आपको वीडियोस अच्छी लग रही है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें तो अभी हम जा रहे है नवरात्री की शौपिंग करने और यह समान आपको सिर्फ इंडियन स्टोर देशी स्टोर या इस्टोर पे ही मिलने वाला है कैनेडा में इस तरह से पिलर पे साइन बोर्ट होते हैं इस तरह से यहां पे बस्टॉप्स होते हैं और मौसम तो बहुत अच्छा हो रहा है पिछली नवरात्री को भी कुछ इसी तरह का बारिश जैसा मौसम था बहुत ज्यादा ठंड़नी है बहुत प्लेजन्ट सी हवा चल रही है कोई भी छोटा बड़ा तेवार आता है तो मैं बहुत जादे एक्साइटेड हो जाती हूँ मझे बच्पन की बहुत सारी मेमोरीज याद आ जाती है और कोई भी फेस्टिवल हो सफाई करनी तो बनती है तो सफाई करके हम फटा फट रेड़ी होते है मेरी दादी के पास एक लपड़ी का स्टैंड था रमायन रखने वाला उसको क्या बोलते मुझे पता नहीं है और उसके उपर आरती की बुक्स रखती थी वो और हर नवरातर को वो नौधन के व्रत रखती थी और हम व्रत सिर्फ इसलिए रखते थे कि हमें अच्छा चा खाने को मिल जायाएगा बहुत अच्छा इंवार्मेंट होता था उस टाइम पर बच्पन में और यह जो फोटो है माता रानी की मेरा ब्रदर इनलौ वैष्णो देवी गया था मेरे आने से थेले तो मैं माता रानी को इंडिया से अपने साथ में लेकर के आई थी यहां पर हमने यहां पर बहुत जादा समान रखा नहीं हुआ है बहुत लिमिटेड ही और इंपॉर्टन समान रखा है तो जो समान है मेरे पास अभी मैं उसी से काम चलाऊंगी आरती के लिए अम्बे तू है जग दंबे काली जैदूर के खपरवाली तेरे ही गुड़ गाये भाले के हो वैया हम सब उतारे तेरे याल के अम्बे तू है जग दंबे काली जैदूर के खपरवाली तेरे की गुड़ गाये भाले के हो वैया हम सब उतारे के लिए आरती ये मेरा छोटा सा सुन्दर सा मंदिर ये मेरा छोटा है जो जैसी नियत रखता है प्यारा सजा है तेरा अर्भा माली इंक तेरा थी रखतो की यहां भगतो तो यह सारा समान हम लेकर के आये थे वरत के लिए और कुटू के आटे को मेरे हस्बेंट कुट कुट का आटा बोलते हैं यहां पर लॉकी को बॉइल करने रखा हुआ है रायता बनाने के लिए और सारी वेजिटेबल्स मैंने कट कर ली है सबजी बनाने के लिए और इसमें जो पनीर है तो मेरे हस्बेंट बोलते हैं पनीर की बिज़ती हो जाती है जब आलू के साथ बनाओ तो लेकिन रख में तो आपको यही खाना है तो गैस खाना बनके रेड़ी है यह कुटू और सिंगारे के आटी की पूरी की जगे हमने पराठे बनाए है उमीद करती हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी बच्पन की बहुत सारी मेमोरीज रीकॉल हो गई होगी और आप भी अपने परेजनों के साथ नवरा करताते बच्छी करता है उमीद की पी वरान आपे लुटाल आपने तो कि आपको बचल के आपको यह खा सब्सक्मण मेम की यह